इस वक्त हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता करुणा सागर जी मौजूद हैं, जो पूर्व आईपीएस अधिकारी रह चुके हैं, साथ में डीजीपी रह चुके हैं तमिलनाडु से। तो सर, सबसे पहले इस्तकबाल है munsif TV में आपका, और जानेंगे कि आपका राजनीतिक सफ़र कैसा रहा, राजनीतिक सफ़र की शुरुआत कैसे रही?
राजनीति में मुझे लोगों ने आने को मजबूर किया एक तरह से, क्योंकि मैं जब सर्विस में था तमिलनाडु में, आईपीएस ऑफिसर था और डीजीपी के ओहदे से रिटायर हुआ, तो उसके बहुत पहले से जहानाबाद में खासकर सामाजिक कार्यों से मैं जुड़ा हुआ रहा हूँ। तो रिटायरमेंट के बाद जहानाबाद के लोगों ने मीटिंग एक तरह से करके और सभी वर्ग के, सभी जाति धर्म के लोग, महिला पुरुष, सभी लोगों ने कहा कि आप सामाजिक सेवा बखूबी कर रहे हैं, तो राजनीति एक अच्छा प्लेटफॉर्म है और अब तो आपको बंदिशें नहीं हैं, तो आप राजनीति में आइए, और उससे मेरी राजनीति की शुरुआत हुई।
सर, कांग्रेस में आने का कब ख्याल आया? क्योंकि कांग्रेस लगातार भारत जोड़ो न्याय यात्रा कर रही थी और ऐसे में कांग्रेस अच्छा प्रदर्शन कर रही थी, तो कब आपका ख्याल आया कि कांग्रेस को ज्वाइन करना चाहिए?
देखिए, मैंने एक, मेरे लिए दो चीज़ें महत्वपूर्ण हैं। एक तो राजनीति मेरे लिए समाज सेवा का एक माध्यम है और दूसरा विचारधारा। तो मैं एक प्रगतिवादी विचारधारा में विश्वास करता हूँ और उसी माध्यम से हमने अपने नौकरी में काम किया, अपनी पढ़ाई लिखाई वैसे की। तो जब ये चुनाव चल रहा चल रहे थे, उस समय मुद्दा ये था कि जनता की बातों को कौन करेगा और एक विभाजन की राजनीति कौन करेगा। तो विभाजन की राजनीति बीजेपी कर रही थी और इंडिया गठबंधन जो था वो जनता के मुद्दों को उठा रहा था। और चूंकि मैं ऑलरेडी यही काम आरजेडी में कर रहा था, तो मुझे लगा कि जिस दमखम से राहुल जी इस समय खड़े हुए हैं और चूंकि ये लड़ाई पूरे देश भर में लड़ाई थी, ये सिर्फ बिहार राज्य की लड़ाई नहीं थी, तो मुझे कांग्रेस में जुड़कर एक बड़े प्लेटफॉर्म पर इस मुहिम में शामिल होने का मौका मिलेगा और इसलिए हमने कांग्रेस को ज्वाइन किया।
करुणा जी, क्या वजह मानते हैं आप कि कांग्रेस ने जिस तरह से प्रदर्शन किया और साथ में जो रिजल्ट सामने आए, तो इसका सबसे ज़्यादा जो जनता पे जो असर हुआ है, कौन सी कांग्रेस की जो बातें थी या कांग्रेस के जो वादे थे, सबसे ज़्यादा किसने असर किया है?
देखिए, पहली बात कि ये जो चुनाव हुआ, इसमें जो विपक्ष को सफलता मिली उसका कारण ये है कि विपक्ष जनता के साथ था और ये चुनाव जनता बनाओ बनाम नरेंद्र मोदी था, क्योंकि एक तरफ से संविधान पर खतरा था, एक तरफ से आइडिया ऑफ इंडिया, जो इस देश का स्वरूप क्या होगा, देश की राजनीति कैसी होगी, देश का समाज कैसा होगा, ये जो हमारी जो एक सांस्कृतिक परंपरा रही है, जो हमारा पुराना इतिहास रहा है, उन सबको तोड़ने की कोशिश हो रही थी और दूसरी तरफ हम इसको इससे लड़ रहे थे, इस कोशिश से लड़ रहे थे और जनता हमारे साथ खड़ी थी, क्योंकि इस देश की जनता आम भाईचारे में विश्वास करती है। इस देश की पीड़ित जनता, वंचित जनता, गरीब जनता, स्त्री, पुरुष, मजदूर, बेरोजगार, नौजवान, सभी इस समय इस सरकार की नीतियों से परेशान थे और ये इन्हें एक परिवर्तन चाहिए था। तो ये जो चुनाव का रिजल्ट आया है, तमाम हथकंडों को अपनाने के बाद, इलेक्शन कमीशन इनके इशारे पर काम कर रहा था, पूरी मीडिया इनके इशारे पर काम कर रही थी, पूरा तंत्र इनके इशारे पे काम कर रहा था, इसके बावजूद जो जनादेश जितना हमें मिला वो जनता के सोच का परिचायक है।